देवास के नाहर दरवारा थाना पुलिस ने एक कार से अवेच चराब की 34 पेटियां जब्त की जिसकी कीमत करीब डेल लाक रुपयां की गई दरसल पुलिस ने वहन चेकिंग को देखकर भागने की कोशुश की और कार को एक खेत में उतार दिया जिसके बाद पुलिस ने पीछा कर आरुपयों को पकड़ा और क्रेन की मदद से कार को खेत से निकाला नाहर दरवाजा चेत्र में ये कारवाई सुनिशित हुई है जिसमें की करीबन 34 पेटि देशी शराब और बीयर की पेटियां है कुलमला के 37 पेटि के कारवाई से जबती है और इसमें साफेद कार भी जबत हुई है बालबचारी है बीचों पकड़े गए हैं बाकी ये इसका सोर्स क्या है और कहां पर जा रही तो इसकी पूरी तैकिकार जारी है शीक्री उसमें भी कारवाई की जाएगा सर ये बात भी सामना आए कि पुलिस ने पीछा किया फिर के खेत में गाड़ी उतार दी फिर इंसे सिर्वाविक है आरोपी भागना चाह रहे थे जिसमें की नारदरवजा पुलिस ने अच्छी कारवाई की और इसको पकड़ा है सर क्या लगता है जैसे आसपस की शेत्र से पहले भी शिकाया थी अब बड़ी कारवाई हुई तो लगता है कि कुछ गिरो हो या और कुछ भी सामना आएगा जब पूछता जारी है को पिछले पूरे लबे समय से हम लगातार इस पर कारवाई है कर रहे हैं पूर में भी कई तोफान और इस तरह की कई फूर वीलर्स पकड़े हैं उसमें कि अब बड़ी शराव जबत की है और ये कारवाई लगता जारी रही है